आद को कवन विचार कथियले, सुन कहाँ कर वासो, ज्ञान की मुद्रा कवन कथियले, घट घट कवन निवासो। काल का ठीगा क्यों जलाइयले, क्यों निरभौ कर जाइए, सहज संतोख का आसन जानै, क्यों छेदे बैराइए। गुर कै शब्द हਉਮੈ ਬਿਖ ਮਾਰੈ, ਤਾ ਨਿਜ ਘਰ ਹੋਵੈ ਵਾਸੋ। ਜਿਨ ਰਚ ਰਚਿਆ ਤਿਸ ਸ਼ਬਦ ਪਛਾਣੈ, ਨਾਨਕ ਤਾ ਕਾ ਦਾਸੋ। अर्थात योगी प्रश्न करते हैं, आदि के बारे में आपके क्या विचार हैं? आदि में परमात्मा का निवास स्थान कहाँ था? ज्ञान कौन सी मुद्रा द्वारा प्राप्त होता है और ज्ञान की प्राप्ति की निशानी क्या है तथा घट घट में किसका निवास है? काल का डंडा कैसे जलाया जाए और निर्भय पद कैसे प्राप्त किया जाए? सहज अवस्था का संतोष वाला निश्चल आसन कैसे प्राप्त किया जाए और वैरियों अर्थात दुश्मनों का नाश कैसे किया जाए? गुरु साहिब उत्तर देते हैं, गुरु के शब्द यानी नाम द्वारा हौमै के जहर को ख़त्म कर लिया जाए तो निज घर की प्राप्ति हो जाती है। जो शब्द द्वारा संसार की रचना करने वाले रचयिता की पहचान कर लेता है, हम उसके सेवक हैं। गुरु साहिब योगियों के इन प्रश्नों के उत्तर में सार रूप में केवल इतनी बात समझाते हैं कि आत्मा और परमात्मा के मध्य वास्तविक रुकावट हौमै यानी मैं मेरी की है। जो साधक सतगुरु के उपदेशानुसार शब्द के अमृत द्वारा हौमै के विष का नाश कर लेता है, उसे निज घर में निवास मिल जाता है। इस प्रसंग में गुरु साहिब ने गुर कै शब्द पद का प्रयोग किया है। गुरु साहिब ने शब्द को प्रभु का शब्द कहा है, क्योंकि वह प्रभु का रूप है। उन्होंने उसे गुरु का शब्द इसलिए कहा है क्योंकि वह शब्द अंदर होने के बावजूद गुरु के उपदेश पर अमल करने से ही प्रकट होता है। गुरु साहिब राग रामकली के एक शब्द में योगियों को समझाते हैं, गुर का शब्द विचार जोगी, दुख सुख सम करना सोग वियोगी, भुगत नाम गुर शब्द विचारी। हे योगी, तू गुरु के शब्द की आराधना कर। गुरु के शब्द का भोजन करने से तू दुख सुख, शोक और वियोग को समान समझने लगेगा। कहाँ ते आवै, कहाँ ए जावै, कहाँ ए रह समाई, ए शब्द को जो अर्थावै, तिस गुर तिल न तमाई। क्यों तत्तै अवगतै पावै, गुरमुख लगै प्यारो, आपे सुरता आपे करता, कहो नानक विचारो। हुक्मे आवै हुक्मे जावै, हुक्मे रहै समाई, पूरे गुर ते साच कमावै, गतमित शब्दे पाई। अर्थात योगी प्रश्न करते हैं, जीव कहाँ से आता है, कहाँ चला जाता है तथा कहाँ समा जाता है। जो इस प्रश्न का उत्तर दे दे, समझो कि वह गुरु तिल मात्र भी अज्ञानता के अंधकार में नहीं है और ना उसमें कोई लालच है। उस अदृष्ट प्रभु को कैसे पाया जा सकता है और गुरुमुखों के साथ या गुरुमुखों द्वारा प्रभु के साथ कैसे प्रेम हो सकता है? आप इस बात का निर्णय करो कि वह कौन है जो स्वयं ही करता है और स्वयं ही सुनने वाला अथवा ज्ञाता भी है। गुरु साहिब योगियों के बहुत से प्रश्नों को समेटते हुए कहते हैं, जीव हुक्म द्वारा आता है, हुक्म द्वारा ही जाता है और हुक्म द्वारा ही उसमें समा जाता है। जीव को चाहिए कि पूर्ण सतगुरु से युक्ति सीखकर सत्य की कमाई और शब्द का अभ्यास करे। इससे उसे प्रभु प्राप्ति यानी मुक्ति प्राप्त हो जाएगी। हुक्मे आवै हुक्मे जावै हुक्मे रहै समाई। जीव प्रभु की रजा से संसार में आता है, उसकी रजा से वापस जाता है और उसकी रजा से ही उसमें समा जाता है। गुरु साहिब जपजी की दूसरी पौड़ी में फरमाते हैं कि प्रभु के हुक्म द्वारा ही सृष्टि के सब आकार प्रकट होते हैं। हुक्म द्वारा ही जीव सृष्टि का अंग बनते हैं, छोटे बड़े बनते हैं और उनके जीवन में दुख सुख भी हुक्म के अनुसार आता है। इकना हुक्मी बख्शीश एक हुक्मी सदा पवाई है। प्रभु के साथ मिलाप की बड़ाई भी उसकी रजा से मिलती है और जीव के आवागमन से बंधे रहने का कारण भी उसकी रजा है। पूरे गुर ते साच कमावै गतमित शब्दे पाई। गुरु साहिब ने अधिकतर प्रसंगों में गुरु और गुरुमुख पद का प्रयोग किया है। अन्य अनेक प्रसंगों में सदगुरु या सच्चा गुरु के पद का प्रयोग किया है। यहाँ आप पूरे गुरु की आवश्यकता पर बल दे रहे हैं, क्योंकि पूरे गुरु से ही भक्ति के सच्चे साधन और मार्ग का ज्ञान प्राप्त हो सकता है और जीव शब्द के साथ जुड़कर प्रभु से मिलाप कर सकता है।
गुरु साहिब समझा रहे हैं कि गुरु का होना ही काफ़ी नहीं, गुरु पूरा भी होना चाहिए। गुरु साहिब पांचवी पौड़ी में पूरे गुरु की पहचान का संकेत दे आए हैं। अगम अगोचर देख दिखाए, नानक ताका दासो। आप कहते हैं कि जो पूर्ण पुरुष स्वयं प्रभु के दर्शन कर चुका है, वही दूसरों को भी उसके दर्शन करवा सकता है। आप दक्षिणी ओंकार की इक्कीसवीं पौड़ी में कहते हैं, केते गुर चेले फुन हुआ, काचे गुर ते मुकत न हुआ। दह दिस ढूंढ करै मह पाया, मेल पया सतगुरु मिलाया। आप फरमाते हैं कि अधूरे गुरु से मुक्ति प्राप्त ना हुई और हम प्रभु की खोज में बाहर ही बाहर भटकते रहे। जब सच्चे गुरु की संगति प्राप्त हुई तो अंदर ही प्रभु से मिलाप हो गया। आद को बिस्माद विचार कथियले, सुन निरंतर वास लिया। अकल पद मुद्रा गुर ज्ञान विचारियले, घट घट साचा सर्व जिया। गुर बचनी अवगत समाइये, तत निरंजन सहज लहै। नानक दूजी कार न करनी, सेवै सिख सो खोज लहै। हुक्म बिस्माद हुक्म पछाणै, जी जुगत सच जाणै सोई। आप मेट निरालम होवै, अंतर साच जोगी कहिए सोई। अर्थात जो प्रभु सृष्टि के आरंभ यानी आदि से भी पहले था, उसके विषय में सोचकर आश्चर्य होता है। वह आनंदमयी अवस्था वर्णन से परे है। उस अवस्था में वह प्रभु अपने में ही समाया हुआ था। गुरु का ज्ञान कल्पना से परे का वह विचित्र साधन है, जिसके द्वारा सब जीवों के घट घट में बस रहे उस प्रभु की सूझ होती है। गुरु के उपदेश की कमाई से जीव उस अव्यक्त माया से निर्लेप निराकार में समा जाते हैं, जो एकमात्र सार पदार्थ है। इस प्रकार सहज अवस्था की प्राप्ति हो जाती है। जो शिष्य अन्य हर प्रकार की करनी को त्याग कर केवल सतगुरु के उपदेशानुसार सेवा या भक्ति करता है, वह अपने अंदर ही खोज करके परम तत्व की प्राप्ति कर लेता है। गुरु साहिब कहते हैं, जिस प्रकार प्रभु विस्माद पूर्ण है, उसी प्रकार उसका हुक्म भी विस्माद पूर्ण है। ना तो प्रभु का वर्णन किया जा सकता है, ना ही उसके हुक्म का।
जो व्यक्ति प्रभु के हुक्म को पहचान लेता है, वह सही युक्ति द्वारा प्रभु रूपी सत्य को पहचान लेता है। वह आपा भाव को समाप्त करके संसार से निर्लिप्त हो जाता है। उसके अंदर नाम यानी प्रभु रूपी सत्य समा जाता है। ऐसा साधक ही सच्चा योगी है। गुरु साहिब विस्तार पूर्वक अपने विचारों को प्रकट करते हैं। तेईसवीं से बयालीसवीं पौड़ी तक संवाद प्रवचन का रूप धारण कर लेता है। योगी शांति पूर्वक गुरु साहिब की बात सुनते हैं और गुरु साहिब दिव्य ज्ञान के हीरे मोती उनके सामने बिखेरते हैं। आपका प्रवचन इस प्रकार आरंभ होता है। आद को बिस्माद विचार कथियले, सुन निरंतर वास लिया। गुरु साहिब समझाते हैं कि सृष्टि के आरंभ से पहले प्रभु की पूर्ण अद्वैत की आश्चर्यजनक अवस्था कल्पना और वर्णन से परे है। उस समय प्रभु शून्य अवस्था में अपने आप में समाया हुआ था। गुरु साहिब एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, सुन्न कला अपरम पर तारी, आप निरालम अपर अपारी। आदि में वह अगम, अगोचर, अनुपम प्रभु पूर्णतः निर्लेप था और अपने आप में समाया हुआ था। अकल पत मुद्रा गुर ज्ञान विचारियले, घट घट साचा सर्व जिया। योग मत में पांच मुद्राओं का भी वर्णन है और चौबीस मुद्राओं का भी वर्णन है। गुरु साहिब फरमाते हैं कि ज्ञान की वह मुद्रा या साधना जिसकी शिक्षा सतगुरु से मिलती है, मन बुद्धि की कल्पना से परे है। वह निर्विकल्प ज्ञान अर्थात परम ज्ञान की प्राप्ति का ऐसा अद्भुत साधन है जिससे प्रभु घट घट में समाया दिखाई देने लगता है। गुरबचनी अवगत समाइये तत् निरंजन सहज लहै। सतगुरु के उपदेश पर अमल करने से अगम अगोचर अकथ माया से निर्लिप्त परम तत्व से एक रूप हो जाते हैं। सहज लहै का यह अर्थ भी किया जाता है कि सतगुरु की दया से ऐसी अनुपम अवस्था सहज रूप से प्राप्त हो जाती है। इसका यह अर्थ भी किया जाता है कि सतगुरु के उपदेश पर अमल करने से प्रभु के साथ मिलाप की सहज अवस्था प्राप्त हो जाती है। नानक दूजी कार न करनी, सेवै सिख सो खोज लहै।
गुरु साहिब उपदेश देते हैं कि जो भी आध्यात्मिक प्राप्ति होती है, सतगुरु के उपदेश पर अमल करने से होती है। इसलिए साधक को चाहिए कि अन्य हर प्रकार के साधनों में से ध्यान निकालकर सतगुरु के उपदेशानुसार प्रभु की भक्ति में लग जाए और अपने अंदर से खोज करके प्रभु के साथ मिलाप कर ले। हुक्म बिस्माद हुक्म पछाणै, जी जुगत सच जाणै सोई। प्रभु विस्माद पूर्ण और अकथ है तथा उसका हुक्म भी विस्माद पूर्ण और अकथ है। प्रभु का हुक्म यानी रजा हर अवस्था में प्रभु के अस्तित्व का अभिन्न अंग बनी रहती है। गुरु साहिब वाणी के अन्य प्रसंग में कहते हैं, अरबद नरबद धुंधुकारा, धरण न गगना हुक्म अपारा, ना दिन रैन न चंद न सूरज, सुन समाध लगाएंदा। अरब खरब वर्षों तक जब हर तरफ सघन धुंध यानी धुंधुकारा थी, दिन रात चांद सूर्य आदि का नामो निशान तक नहीं था और प्रभु सुन समाधि की अवस्था में लीन था, तब उसका हुक्म, उसकी रजा उसके साथ थी। संत नामदेव जी का कथन है, गुर कै शब्द ए मन राता, दुबदा सहज समाणी, सबो हुक्म हुक्म है आपे, निरभौ समत विचारी। आप कहते हैं, सुरत को सदगुरु के शब्द में लीन करने से सहज अवस्था प्राप्त हो जाती है, जिससे यह सूझ हो जाती है कि परमात्मा का हुक्म यानी उसकी इच्छा उसका ही रूप है। गुरु साहिब ने हुक्म यानी शब्द की पहचान को जी जुगत कहा है। योगियों ने शरीर की साधना की युक्तियों पर अधिक बल दिया है। गुरु साहिब शब्द रूपी आत्मिक युक्ति की तरफ ध्यान देने का उपदेश देते हैं, क्योंकि प्रभु ने अपने साथ मिलाप करने के लिए स्वयं यह युक्ति निर्धारित की है। जो साधक इस आत्मिक युक्ति के अनुसार भक्ति करता है, उसे प्रभु रूपी सत्य की पहचान का सौभाग्य प्राप्त हो जाता है। आप मेट निरालम होवै, अंतर साच जोगी कहिए सोई। साधक को चाहिए कि आपा भाव का नाश करके मन को संसार से निर्लेप कर ले। जो साधक इस युक्ति द्वारा सत्य या प्रभु को अंतर में धारण कर लेता है, वही सच्चे अर्थों में योगी कहलाने का अधिकारी है। गुरु साहिब वाणी के अन्य प्रसंग में फरमाते हैं, हਉ ਮੈਂ ਕਰੀ ਤਾਂ ਤੂੰ ਨਾਹੀ, ਤੂੰ ਹੋਵੈਂ ਹਉ ਨਾਹੇ, ਬੂਝੋ ਗਿਆਨੀ ਬੂਝਣਾ, ਇਹ ਅਕਥ ਕਥਾ ਮਨ ਮਾਹੇ।
बिन गुर तत न पाइये, अलख वसै सब माहे। सतगुर मिलै तां जानिए, ਜਾਂ शब्द वसै मन माहे। आप गया भ्रम भो गया, जन्म मरण दुख जाहे। आप हौं हौं मैं तथा आप पद समान अर्थों में प्रयोग कर रहे हैं। आप फरमाते हैं कि जब तक हौमै या आपा भाव है, प्रभु की सूझ नहीं होती। जब प्रभु की सूझ हो जाती है तो आपा भाव का नाश हो जाता है। जब सतगुरु की शरण द्वारा सुरत अंदर शब्द में लीन हो जाती है तो प्रभु रूपी परम तत्व का ज्ञान हो जाता है। इससे आपा भाव, अज्ञानता, संशय, भय और आवागमन के दुख से छुटकारा मिल जाता है। अवगतो निर्मायल उपजे, निर्गुण ते सरगुण थिया। सतगुर परचै परम पद पाइये, साचै शब्द समाये लिया। एके को सच एका जाणै, हਉਮੈ दूजा दूर किया। सो जोगी गुर शब्द पछाणै, अंतर कमल प्रगास थिया। जीवत मरै तां सब किछ सूझै, अंतर जाणै सरब दया। नानक ताको मिलै वडाई, आप पछाणै सरब जिया। अर्थात गुरु साहिब ने पिछली पौड़ी में वर्णन किया था कि प्रभु के आदि का विचार विस्मादपूर्ण है। उसी भाव का विस्तार करते हुए कहते हैं, उस गुप्त अव्यक्त में से जिसकी अवस्था समझ और बयान से बाहर है, निर्मल निराकार उत्पन्न हुआ और फिर उस निर्गुण निराकार ने सगुण रूप धारण कर लिया। गुरु साहिब कहते हैं, सच्चे साधक को सतगुरु के उपदेश की पहचान द्वारा परम पद की प्राप्ति हो जाती है और शब्द जीवात्मा को अपने में समेट लेता है। ऐसा साधक केवल प्रभु को ही सत्य स्वीकार करता है। वह होमय और द्वैत का नाश कर लेता है। सच्चा योगी वही है जो गुरु के शब्द की पहचान या कमाई करता है। उसके हृदय में प्रभु का प्रकाश प्रकट हो जाता है। जो साधक जीते जी मर जाता है, उसे पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो जाता है और उसके अंदर सब जीवों के प्रति दया भाव उत्पन्न हो जाता है। उस प्रभु के दरबार में उसी जीव को सच्ची बड़ाई प्राप्त होती है, जो स्वयं की पहचान द्वारा सब जीवों में एक आत्मा या एक प्रभु को देखना आरंभ कर देता है। अवगतो निर्मायल उपजे, निर्गुण ते सरगुण थिया।
गुरु साहब ने अनेक शब्दों में यह भाव दृढ़ कराया है कि पहले प्रभु सुन समाधि की अवस्था में था। वह स्वयं ही निर्गुण निराकार था, फिर स्वयं ही सगुण रूप में प्रकट हो गया। गुरु अर्जुन देव जी ने सुखमनी की 21वीं अष्टपदी में इस संपूर्ण प्रक्रिया का विस्तार पूर्वक वर्णन किया है। आप अष्टपदी के आरंभ में अंकित श्लोक में कहते हैं, सरगुण निर्गुण निरंकार सुन समाधि आप, आपन किया नानका आपे ही फिर जाप। प्रभु पहले सुन समाधि की अवस्था में था, फिर उसने निर्गुण निराकार की अवस्था को धारण कर लिया, फिर स्वयं ही साकार सगुण रूप में प्रकट हो गया। सतगुर परचै परम पद पाइए, साचै शब्द समाये लिया। इस प्रसंग में सतगुर परिचय को साचा शब्द समाये लिया के साथ जोड़ा गया है। सतगुरु की पहचान का अर्थ शब्द की पहचान है। शिष्य सतगुरु से प्रभु भक्ति की युक्ति प्राप्त कर लेता है, परंतु उसे सतगुरु के वास्तविक स्वरूप की पहचान नहीं होती। ना देह शिष्य है, ना ही देह सतगुरु है। सुरत शिष्य है और शब्द की ध्वनि सतगुरु है। जब शिष्य की सुरत अंदर शब्द के साथ जुड़ जाती है तो उसे पता चलता है कि शब्द गुरु है और गुरु शब्द है। इस अवस्था को गुरु के शब्द रूप की पहचान भी कहा जाता है। उस अवस्था में सुरत शब्द में समा जाती है और शब्द उसे अपने साथ वापस प्रभु में ले जाता है। एके को सच एका जानै, हਉਮੈ दूजा दूर किया। वर्तमान अवस्था में पूर्ण अद्वैत कोरा सिद्धांत, संकल्प या आदर्श है। जब सुरत अंदर शब्द में लीन हो जाती है तो पूर्ण अद्वैत एक वास्तविकता बन जाता है। फिर सूझ होती है कि जो कुछ है वह एक है। जब प्रकाश होता है तो अंधेरे का नाश हो जाता है। जब पूर्ण अद्वैत का व्यक्तिगत अनुभव हो जाता है तो स्वाभाविक ही हਉਮੈ और द्वैत का नाश हो जाता है। वाणी में ऐसे प्रसंग भी हैं जिनमें कहा गया है कि हਉਮੈ और द्वैत का नाश करने पर सत्य की सूझ हो जाती है, और ऐसे प्रसंग भी हैं जिनमें यह कहा गया है कि सत्य की पहचान से हਉਮੈ और द्वैत का नाश हो जाता है। तेईसवीं पौड़ी की व्याख्या में गुरु नानक साहब की वाणी का एक ऐसा प्रसंग पहले सुन आए हैं।
सो जोगी गुर शब्द पछाणै, अंतर कमल प्रगास थिया। सच्चा योगी वही है जिसकी सुरत अंदर गुरु के शब्द यानी शब्द गुरु में लीन हो जाती है। इससे उसका हृदय कमल प्रकाश से भर जाता है। गुरु साहिब एक अन्य प्रसंग में फरमाते हैं, शब्द मरै तिस निज घर वासा, आवै न जावै चूकै आसा, गुर कै शब्द कमल परगासा। जब सुरत शब्द में समाकर शब्द का रूप हो जाती है तो हृदय कमल प्रकाश से भर जाता है और जीव आवागमन के चक्कर से मुक्त हो जाता है। इस अवस्था को हृदय कमल का सीधा हो जाना भी कहा गया है। वर्तमान अवस्था में चंचल और अस्थिर मन अंधाधुंध ऊपर से नीचे और अंदर से बाहर की ओर दौड़ रहा है। यही हृदय कमल का उल्टा हो जाना है। जब सुरत अंदर शब्द में लीन हो जाती है तो मन की वृत्ति बाहर से अंदर और नीचे से ऊपर की तरफ हो जाती है। इसे हृदय कमल का सीधा हो जाना या खिल जाना कहा गया है। गुरु साहिब कहते हैं, उल्टे कमल ब्रह्म विचार, अमृत तार गगन दस द्वार, त्रिभुवन बेद्या आप मुरार। उल्टा हुआ हृदय कमल प्रभु की भक्ति द्वारा सीधा हो गया। सुरत ने दसवें द्वार में पहुंचकर नाम या शब्द की अमृत धारा में स्नान करना शुरू कर दिया। इस तरह त्रिलोकी को पार करके परमेश्वर की हुजूरी में पहुंच गई। जीवत मरै ता सब किछ सूझै, अंतर जाणै सर्व दया। ऊपर हृदय कमल के सीधा हो जाने या खिल जाने का भाव प्रकट किया गया है। गुरु साहिब पीछे प्रकट किए गए भाव का विस्तार करते हुए कहते हैं कि हृदय कमल के सीधे हो जाने या खिल जाने का सौभाग्य जीते जी मरने की अवस्था में पहुंचकर होता है। गुरु साहिब एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, सतगुर मिलै तां दुबधा भागै, कमल बिगास मन हर प्रभ लागै, जीवत मरै महारस आगै। जीवत मरै कथन में एक विरोधाभास है। जो जीवत है वह मृत नहीं और जो मृत है वह जीवित नहीं। संत महात्माओं का जीते जी मरने से अभिप्राय पूर्ण एकाग्रता या समाधि की अवस्था है, जिसमें ध्यान पूरी तरह से आंखों के ऊपर एकाग्र और स्थिर हो जाता है। उस अवस्था में चेतना के आंखों से ऊपर सिमट जाने के कारण शरीर का आंखों से नीचे का हिस्सा पूरी तरह सुन्न हो जाता है।
शरीर की हालत मुर्दे के समान हो जाती है, परंतु आत्मा अंदर पूरी तरह चेतन होती है। इस अवस्था में जीवन और मृत्यु की क्रिया इकट्ठी चलती है। जब तक ध्यान अंदर शब्द में लीन रहता है, जीव शरीर के आंखों से निचले भाग और संसार की तरफ से अचेत या मुर्दा, परंतु आंतरिक जगत की ओर से सचेत यानी जीवित होता है। जब वह अपना ध्यान पुनः आंखों से नीचे उतार लेता है तो शरीर और संसार की ओर से जीवित हो जाता है और आंतरिक संसार की ओर से मुर्दा हो जाता है। इसे ही परमार्थिक भाषा में जीते जी मरने की अवस्था कहा गया है। साधक को जो भी आध्यात्मिक प्राप्ति होती है, जीते जी मरने के अभ्यास से समाधि की अवस्था में पहुंचकर होती है। गुरु नानक साहिब योगियों को समझाते हैं, नानक जीवतियां मर रहिए, ऐसा जोग कमाइए, वाजे बाजों सिंगी वाजै, तो निरभौ पद पाइए। सच्चा योग यह है कि जीते जी मरकर सुरत को अनहद शब्द की ध्वनि में लीन करके निर्भय पद की प्राप्ति कर ली जाए। आप फरमाते हैं, मोया जित घर जाइए, तित जीवंदियां मर मार, अनहद शब्द सुहावने, पाइए गुर विचार। साधक मृत्यु के पश्चात जिस घर यानी निज घर में जाने की इच्छा रखता है, उसे जीते जी अपनी सुरत उस घर में पहुंचा देनी चाहिए। उस घर में उसे अनहद शब्द के सुहावने राग सुनाई देंगे। गुरु रामदास जी का कथन है, जीवत मरै मरै फुन जीवै, ता मोखंतर पाए। जो साधक जीते जी मरने का अभ्यास पक्का कर लेता है, वही मुक्ति प्राप्त कर सकता है। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, गुर कै शब्द मरै फिर जीवै, तिन को मुकत दुआर, अंतर सांत सदा सुख होवै, हर राख्या उर तार। कबीर साहिब की वाणी है, जीवत मरै मरै फुन जीवै, ऐसे सुन समाया, अंजन माहे निरंजन रहिए, बहुड़ न भव जल पाया। जो साधक जीते जी मर जाता है, उसका ध्यान सुन्न मंडल में स्थिर हो जाता है। इससे वह माया में रहता हुआ भी उसके प्रभाव से निर्लिप्त रहता है। हौमे का नाश बातों से या सोच विचार द्वारा नहीं होता। यह कार्य जीते जी मरकर सुरत को शब्द में लीन करने से पूर्ण होता है।
नानक ताको मिलै वडाई, आप पछाणै सरब जियाँ। गुरु साहिब फरमाते हैं कि वास्तविक बड़ाई उसे ही मिलती है जो अपने आत्मिक स्वरूप की पहचान द्वारा प्रभु की पहचान कर लेता है। उसे प्रत्येक जीव में उस एक प्रभु का नूर दिखाई देने लगता है। इससे उसकी प्रत्येक जीव के साथ आत्मिक साझेदारी हो जाती है। उसे सभी अपने लगने लगते हैं, कोई भी पराया नहीं लगता। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, बिसर गई सब तात पराई, जब ते साध संगत मोहे पाई, ना को बैरी नहीं बिगाना, सगल संग हमको बन आई। जो प्रभ कीनो सो भल मान्यो, एह सुमत साधु ते पाई। सब मह रव रहया प्रभ एकै, पेख पेख नानक बिगसाई। साचो उपजै साच समावै, साचे सूचे एक मया। झूठे आवै ठवर न पावै, दूजै आवा गौण पया। आवा गौण मिटै गुर शब्दी, आपे परखै बख्श लिया। एका बेदन दूजै व्यापी, नाम रसायन वीसरिया। सो बूझै जिस आप बुझाए, गुर कै शब्द सो मुकत भया। नानक तारे तारण हारा, हਉਮੈ दूजा पर हरिया। अर्थात गुरु साहिब पिछली पौड़ियों में प्रकट किए गए भाव का विस्तार करते हुए कहते हैं, सब जीव प्रभु रूपी सत्य से उत्पन्न हुए हैं और अंत में उसी में समा जाते हैं। जो जीव उस सच्चे प्रभु की आराधना या भक्ति द्वारा निर्मल हो जाते हैं, वे उस प्रभु की दया से उसमें ही समा जाते हैं। जो अज्ञानी जीव माया की झूठी शक्लों और पदार्थों के मोह में खोए रहते हैं, उन्हें कहीं ठिकाना नहीं मिलता। वे आवागमन के चक्कर में पड़े रहते हैं। आवागमन गुरु द्वारा बताए शब्द के अभ्यास द्वारा मिटता है। वह प्रभु जिन्हें बख्श लेता है, उन्हें स्वयं ही परख के योग्य बना लेता है। सारा संसार द्वैत के रोग से पीड़ित है। सब लोग एक प्रभु के प्रेम के बजाय अनेक के मोह में ग्रस्त हैं। लोगों को यह सूझ नहीं रही कि इस रोग का वास्तविक इलाज प्रभु का नाम है। जिन्हें वह प्रभु स्वयं सूझ देता है, वे सदगुरु के उपदेशानुसार शब्द यानी नाम के अभ्यास द्वारा मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं। वह प्रभु जिन्हें पार करना चाहता है, उनकी होमै और द्वैत मिटाकर उनका भवसागर से उद्धार कर देता है।
साचो उपजै साच समावै, साचे सूचे एक मया, झूठे आवै ठवर न पावै, दूजै आवा गौण पया। आवा गौण मिटै गुर शब्दी, आपे परखै बख्श लया। एका बेदन दूजै व्यापी, नाम रसायन विसरिया। गुरु साहिब समझाते हैं कि संसार में दो प्रकार के लोग हैं, सच्चे भाव सचियार तथा झूठे भाव कूड़ियार। दोनों ही उस एक सच में से आते हैं तथा उसमें ही समाना चाहते हैं। सच्चे उस एक सच्चे के साथ प्रेम करते हैं और उसकी भक्ति द्वारा उसके साथ मिलकर सच्चे बन जाते हैं। दूजै, जो लोग एक सच्चे के स्थान पर अनेक दूसरों या झूठों के मोह में फंसे हुए हैं, वे झूठे सदैव आवागमन के चक्कर से बंधे रहते हैं। सारा संसार द्वैत या झूठे पदार्थों के मोह के रोग से पीड़ित है। इस रोग की दवा प्रभु का नाम है, परंतु लोगों का उस तरफ ध्यान ही नहीं है। सो बूझै जिस आप बुझाए, गुर कै शब्द सो मुकत पया। नानक तारे तारण हारा, हਉਮੈ दूजा पर हरिया। प्रभु जिन्हें अपनी पहचान करवाना चाहता है, उन्हें सतगुरु से मिला देता है। वे भाग्यशाली जीव सतगुरु के शब्द से लिव जोड़कर मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं। केवल वह प्रभु ही दया द्वारा हਉਮੈ के रोग का नाश करके जीव का भवसागर से उद्धार कर सकता है। गुरु अमरदास जी ने इस विचार का खुलासा इस प्रकार किया है। खोटे खरे तुध आप उपाए, तुध आपे परखे लोक सबाए। खरे परख खजानै पाइयै, खोटे भरम भुलावणिया। क्यों कर वेखां क्यों सालाही, गुर प्रसादी शब्द सलाही। तेरे भाणे विच अमृत वसै, तूं भाणै अमृत पियावणिया। अच्छे बुरे यानी खोटे खरे, झूठे और सच्चे सभी को उस एक कर्ता ने उत्पन्न किया है। उनकी परख करने वाला भी वही है और उन्हें परख के काबिल बनाने वाला भी वही है। उसने अच्छे और बुरे दोनों के अंदर अपने शब्द का अमृत समान रूप से रखा हुआ है। जिन्हें वह अपनी रजा से अपने साथ मिलाना चाहता है, उन्हें सतगुरु की शरण बख्श देता है। वे ध्यान को शब्द के साथ जोड़कर प्रभु में समाकर सच्चे बन जाते हैं।
मनमुख भूलै जम की काण, पर घर जो है हाणे हाण, मनमुख भरम भवै बेबाण, वे मार्ग मूसै मंत्र मसाण, शब्द न चीनै लवै कुबाण, नानक साच रते सुख जाण। अर्थात गुरु साहिब समझाते हैं कि मनमुख अज्ञानता के कारण यमों के वश में पड़े रहते हैं। वह पराये घरों की ओर ताकता है और सदा नुकसान में रहता है। प्रभु का निज घर अंतर में है। मनमुख ध्यान को अंतर में उसके साथ जोड़ने के बजाय उसकी खोज में बाहर भटकते हैं, इसलिए वे सदा हानि उठाते हैं। मनमुख प्रभु की तलाश में शमशानों में भटकते रहते हैं। वे शमशान भूमि में मंत्र पढ़ते रहते हैं और कुमार्ग पर चलकर सब कुछ लुटा बैठते हैं। वे शब्द की पहचान करने के बजाय कटु वचन बोलते रहते हैं। सच्चा सुख केवल नाम के रंग में रंग जाने से ही प्राप्त होता है। गुरु साहिब बार बार इस बात पर बल दे रहे हैं कि मनमुखता त्याग कर सतगुरु के उपदेशानुसार लिव अंदर प्रभु के साथ जोड़नी चाहिए। आप समझाते हैं कि आत्मा और परमात्मा दोनों शरीर के अंदर हैं। जो लोग शब्द या नाम के अंतर्मुख सच्चे मार्ग को छोड़कर बाहर शमशान में मंत्र पढ़ते रहते हैं या भक्ति के अन्य अनेक प्रकार के साधन अपनाते हैं, वे गलत मार्ग पर चलकर ख्वार होते हैं। वे शब्द की पहचान करने के बजाय दुर्वचन बोलते हैं। वे सदैव दुखों का शिकार रहते हैं। उनका आवागमन का दुख कभी दूर नहीं हो सकता। प्रभु की कृपा से जिसका सदगुरु के साथ मिलाप हो जाता है, वह शब्द के अभ्यास से सच्चे सुख का अधिकारी बन जाता है। गुरु नानक साहिब फरमाते हैं, मनमुख को दुख दर्द व्यापस, मनमुख दुख न जाई, सुख दुख दाता गुरमुख जाता, मेल लए सरनाई। मनमुख ते अब भगत न होवस, हਉਮੈ पचै दीवाने, ए मनुआ खिन ऊब पयाली, जब लग शब्द न जाने। मनमुख कौन है? जो गुरु के उपदेशानुसार ध्यान को अंदर शब्द से जोड़ने के बजाय मन चाहे साधनों द्वारा बाहर ही बाहर प्रभु की खोज करता है। गुरु अमरदास जी का कथन है, नाम न चेतै, शब्द न विचारै, ए मनमुख का आचार, हर नाम न पाया, जन्म बिरथा गवाया, नानक जम मार करे खुआर।
गुरमुख साचे का पव पावै, गुरमुख बाणी अगड़ गढ़ावै, गुरमुख निर्मल हर गुण गावै, गुरमुख पवित्र परम पद पावै, गुरमुख रोम रोम हर ध्यावै, नानक गुरमुख साच समावै। अर्थात गुरु साहिब पिछली पौड़ी में मनमुख की अवस्था का वर्णन कर आए हैं। अब आप गुरुमुखों की महिमा करते हुए कहते हैं, जो गुरुमुख गुरु के उपदेश पर चलता है, उसके मन में सच्चे प्रभु का भय उत्पन्न होता है। ऐसा गुरुमुख गुरु के शब्द द्वारा अपने असाध्य मन को साध लेता है। गुरु के उपदेश पर चलने वाला साधक निर्मल हरि के गुण गाता है, उसे निर्मल परम पद की प्राप्ति हो जाती है। गुरु की कृपा द्वारा उसका रोम रोम हरि के ध्यान में मग्न रहता है। इस तरह से वह प्रभु रूपी सत्य में समाकर उसका ही रूप हो जाता है। गुरमुख साचे का पौ पावै। गुरमुख के अंदर प्रभु का भय उत्पन्न हो जाता है। वह ऐसे कर्मों से बचता है जो प्रभु को पसंद नहीं है। वह प्रभु को पसंद आने वाली रहनी अपनाता है। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, बिन भै कथनी सरब विकार, कहो नानक दर का विचार। जब तक हृदय में प्रभु का भय उत्पन्न नहीं होता, उसके प्रेम और भक्ति की सभी बातें व्यर्थ हैं। गुरु रामदास जी की वाणी है, हर गुण हृदय टिकै तिस कै, जिस अंतर भौ भावनी होई, बिन पै किनै न प्रेम पाया, बिन पै पार न उतरिया कोई। जब तक हृदय में प्रभु का भय ना हो, उसमें प्रभु का प्रेम और भक्ति भाव उत्पन्न नहीं हो सकता। प्रभु के भय के बिना कोई भी भवसागर से पार नहीं हो सकता। गुरु अमरदास जी ने यह भाव इस प्रकार प्रकट किया है, पै बिन भगत न होई कब ही, पै पाए भगत सवारी। जब तक हृदय में प्रभु का भय उत्पन्न नहीं होता, उसका प्रेम भी उत्पन्न नहीं हो सकता और उसकी भक्ति में सफलता नहीं मिल सकती। आप एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, कामण गुणवंती हर पाए, पै पाए सिंगार बनाए, सतगुर सेव सदा सोहागण, सच उपदेश समावणिया। जो जीव आत्मा रूपी प्रेमिका भय और प्रेम का श्रृंगार करती है, वही प्रभु प्रियतम के साथ मिलाप में सफल होती है। गुरमुख बाणी अगड़ कढ़ावै।
इस पंक्ति में एक अर्थ यह किए जाते हैं कि गुरुमुख गुरु की वाणी या उपदेश द्वारा असाध्य मन को साध लेता है। जो लकड़ी तराशी नहीं गई, वह देखने में भद्दी लगती है। जब तराशी जाती है तो खूबसूरत कुर्सी या मेज आदि का रूप धारण कर लेती है। सोने को तराशा जाता है तो सुंदर गहने का रूप ले लेता है। जीव सतगुरु की शरण में आने से पहले मनमुखता का शिकार होता है। उसका मन बहुत विचलित रहता है। सतगुरु के उपदेश पर चलने से शिष्य की अवस्था बिल्कुल बदल जाती है। उसकी दुर्मति का नाश हो जाता है। वे इंद्रिय भोगों, विषय विकारों और माया के मोह से मुक्त होकर प्रभु के प्रेम और नाम के रंग में रंग जाता है। इस पंक्ति के दूसरे अर्थ यह किए जाते हैं कि गुरुमुख के अंदर प्रभु की असाध्य वाणी प्रकट हो जाती है। गुरु साहिबान ने अनहद शब्द या अनहद वाणी को प्रभु के समान स्वतः प्रकाशमान स्वीकार किया है। वह वाणी किसी भाषा की छंदों में बंधी रचना नहीं है। गुरु अमरदास जी की वाणी है, अनहत बाणी गुर शब्द जानी, हर नाम हर रस भोगो, कह नानक प्रभ आप मिलिया, करण कारण जोगो। आपने गुरु शब्द, हर नाम, हर रस और अनहत वाणी को हरि का ही रूप माना है। गुरमुख निर्मल हर गुण गावै, गुरमुख पवित्र परम पद पावै। गुरमुख सदैव माया रहित निर्मल निराकार की भक्ति में मग्न रहता है। परम पद का अर्थ है सबसे ऊंची आध्यात्मिक अवस्था, जो प्रभु का निवास स्थान या सचखंड है। गुरु साहिब समझाते हैं कि जो गुरमुख सतगुरु के उपदेशानुसार प्रभु की भक्ति करता है, उसे प्रभु यानी परम पद प्राप्त हो जाता है। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, परम पद पाया आप मिटाया, हर पूरन कृपा धारी, सफल जन्म हुआ भव भागा, हर भेटिया एक मुरारी। जिसका सा तिन ही मेल लिया, ज्योति जोत समाया, नानक नाम निरंजन जपिए, मिल सतगुर सुख पाया। जो साधक संत सतगुरु की शरण प्राप्त करके हरि के निर्मल नाम का सुमिरन करता है, उसकी ज्योति परम ज्योति में समा जाती है और उसे सहज सुख वाले परम पद की प्राप्ति हो जाती है।
गुरमुख रोम रोम हर ध्यावै, नानक गुरमुख साच समावै। गुरु के शिष्य को जो भी प्रयत्न करना पड़ता है, ध्यान को अंदर एकाग्र और स्थिर करने के लिए करना पड़ता है। जब ध्यान अंदर स्थिर हो जाता है तो शब्द यानी नाम रूपी वाणी बिना प्रयत्न के निरंतर सुनाई देती है। जब गुरुमुख की सुरत पूरी तरह शब्द में लीन हो जाती है तो यह अपने आप प्रभु में समा जाती है। गुरु साहिब की वाणी है, मन बैराग रतो बैरागी, शब्द मन बेद्या मेरी माई, अंतर जोत निरंतर बाणी, साचे साहिब स्यों लिव लाई। जब मन प्रभु के प्रेम द्वारा संसार से उपराम हो गया तो यह पूरी तरह से शब्द में समा गया। फिर शब्द की ज्योति निरंतर दिखाई देने लगी और उसमें से निकल रही वाणी की ध्वनि निरंतर सुनाई देने लगी। इस प्रकार सुरत प्रभु में लीन हो गई। इस अवस्था को रोम रोम हर त्यावै का नाम दिया गया है। जब सुरत पूरी तरह शब्द में लीन हो जाती है तो शब्द की धारा उसे अपने स्रोत प्रभु में लीन कर देती है। गुरु रामदास जी की वाणी है, बाणी राम नाम सुनी, सिद्ध कारज सब सुहाए राम, रोमे रोम रोम रोमे मैं, गुरमुख राम ध्याए राम। जब सतगुरु की कृपा से अंदर राम नाम रूपी वाणी सुनाई देने लगी तो रोम रोम हरि के ध्यान में मग्न हो गया और सभी कार्य सिद्ध हो गए। भाव प्रभु के साथ मिलाप हो गया। गुरमुख परचै वेद विचारी, गुरमुख परचै तरिये तारी, गुरमुख परचै सो शब्द ज्ञानी, गुरमुख परचै अंतर्विद जानी, गुरमुख पाइये अलख अपार, नानक गुरमुख मुकत दुआर। अर्थात जो गुरु में विश्वास रखता है, वह ज्ञान का विचार करने वाला भाव ज्ञानी हो जाता है। जो गुरु में विश्वास रखता है, वह भक्ति द्वारा भवसागर को पार कर लेता है। जो गुरु में विश्वास करता है, उसे शब्द का ज्ञान, भाव अनुभव प्राप्त हो जाता है। जो गुरु में विश्वास रखता है, उसे अंतर्मुख होने की युक्ति का ज्ञान हो जाता है और आंतरिक जगत की सूझ हो जाती है। गुरु द्वारा अगम अपार प्रभु की प्राप्ति हो जाती है और मुक्ति का दरवाज़ा मिल जाता है। गुरमुख परचै वेद विचारी, गुरमुख परचै तरिये तारी। सतगुरु पर विश्वास का आरंभ सतगुरु की बाहरी संगति से होता है, परंतु यह विश्वास सुरत को अंदर शब्द में लीन करने पर दृढ़ होता है।
ग्रंथों और शास्त्रों में अंकित प्रभु के ज्ञान की सूझ भी शब्द रूपी सतगुरु के मिलाप द्वारा होती है। भवसागर से उद्धार और मुक्ति की प्राप्ति भी सुरत को शब्द में लीन करने से होती है। गुरु साहेब वाणी के अन्य प्रसंग में कहते हैं, गुर पूरा सच समाया, गुर आद पुरख हर पाया, सब नाद वेद गुरबाणी, मन राता सारंग पाणी। सतगुरु के वचनों में सब धर्म ग्रंथों का सार समाया हुआ है। आदि पुरुष यानी प्रभु रूपी सत्य में लीन होने का सौभाग्य सतगुरु द्वारा ही प्राप्त होता है। गुरु साहिब जपजी में कहते हैं, गुरमुख नादंग, गुरमुख वेदंग, गुरमुख रहया समाई, गुर ईसर गुर गोरख बर्मा, गुर पार्वती माई। शब्द की सूझ भी सतगुरु द्वारा होती है। धर्म ग्रंथों का ज्ञान भी गुरु के उपदेश में समाया होता है और सभी देवी देवता भी गुरु में ही समाये होते हैं। भाव यह है कि गुरु प्रभु का रूप होता है। वह प्रभु की तरह ही पूर्ण ज्ञान की मूर्त होता है, इसलिए स्वाभाविक ही उसका उपदेश पूर्ण ज्ञान से भरपूर होता है। गुरमुख परिचय सो शब्द ज्ञानी, गुरमुख परिचय अंतर्विद जानी। धर्म ग्रंथों में प्रतिदिन शब्द यानी नाम की महिमा पढ़ते हैं, परंतु उसका निजी आंतरिक अनुभव सतगुरु के उपदेश पर चलने से होता है। ध्यान को संसार और शरीर की ओर से मोड़कर अंदर स्थिर करने की बड़ाई तो सभी बयान करते हैं, परंतु इसे व्यावहारिक रूप से अंदर एकाग्र और स्थिर करने की युक्ति सतगुरु की शरण द्वारा ही प्राप्त होती है। गुरु अमरदास जी की वाणी है, सतगुर परिचय हर नाम समाना, जिस कर्म होवै सो सतगुर पाए, अन दिन लागै सहज ध्याना। जो सतगुरु पर भरोसा रखकर नाम में समा जाता है, उसका शब्द स्वरूप सतगुरु से मिलाप हो जाता है और वह सदा उसके ध्यान में मग्न रहता है। भाई गुरदास जी लिखते हैं, शब्द सुरत परचा करै, सतगुर परचै मन परचाए। जब सुरत शब्द रूपी सतगुरु में समा जाती है, तभी सतगुरु पर पूर्ण विश्वास हो जाता है और मन वश में आ जाता है। गुरमुख पाइये अलख अपार, नानक गुरमुख मुकत द्वार।
वर्तमान अवस्था में प्रभु अगम अगोचर है। वह मन इंद्रियों, बुद्धि और कल्पना की पकड़ से बाहर है। सदगुरु के उपदेशानुसार ध्यान को अंदर शब्द में लीन करने से उस अलख अपार की पहचान हो जाती है। अगम अगोचर प्रभु से मिलाप हो जाता है और आवागमन के चक्कर से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। गुरु नानक साहिब की वाणी है, अगम अगोचर अनाथ अर्जोनी, गुरमत एको जानिया। गुरु अमरदास जी की वाणी है, अगम अगोचर कीमत नहीं पाई, गुर प्रसादी मन वसाई। संत नामदेव जी कहते हैं, नाम देव नारायण पाया, गुर पेटत अलख लखाया। कहने को तो ये सब कह देते हैं कि प्रभु सर्वव्यापक है और अपने ही अंदर है, परंतु वास्तव में वह अगम अगोचर अलख अपार है। केवल सतगुरु की दया से ही अंदर उसकी पहचान हो जाती है। गुरमुख अकथ कथै विचार, गुरमुख निभ है सब परवार। गुरमुख जपिए अंतर प्यार, गुरमुख पाइए शब्द अचार। शब्द भेद जाणै जाणाई, नानक हਉਮੈ जाल समाई। अर्थात पिछली पौड़ी वाले भाव को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, गुरु की कृपा द्वारा गुरु के उपदेश पर चलने वाले साधक यानी गुरमुख उस अकथ प्रभु से मिलाप करके उसकी महिमा करते हैं। वे स्वयं भी भवसागर से पार हो जाते हैं और उनके साथी भी सतगुरु के उपदेश पर चलकर भवसागर को पार कर जाते हैं। सतगुरु की दया से हृदय में प्रभु के नाम का प्रेम उत्पन्न होता है और शब्द के अभ्यास वाली रहनी प्राप्त होती है। शब्द का भेद सतगुरु से ही प्राप्त हो सकता है और इसके द्वारा हਉਮੈ का नाश करके ही प्रभु में अभेद हो सकते हैं। गुरमुख अकथ कथै विचार। जब तक जीव का सतगुरु से मिलाप नहीं होता, परमात्मा उसके लिए अलख, अगम और अकथ होता है। सतगुरु की दया से जीव को उसकी सूझ हो जाती है और वह उसका गुणगान करना शुरू कर देता है। गुरु साहिब वाणी के अन्य प्रसंग में कहते हैं, सो गुर करो जे साच दृढ़ावै, अकथ कथावै, शब्द मिलावै। आप दूसरे प्रसंग में कहते हैं, अकथ कथो गुरमत विचार, मिल गुर संगत पावो पार। सतगुरु के उपदेशानुसार ध्यान को प्रभु के शब्द के साथ जोड़ना ही अकथ प्रभु की स्तुति करना है।
गुरमुख निभ है सपरवार। योगियों ने सतारवीं पौड़ी में प्रश्न किया था कि तुम अपनी संगत का भवसागर से उद्धार कैसे करोगे। गुरु साहिब ने अठारहवीं पौड़ी में स्पष्ट किया था कि हम नाम रूपी सच्चे धन के व्यापारी हैं और गुरु की संगत भी नाम के अभ्यास द्वारा भवसागर से पार हो जाती है। यहाँ समझा रहे हैं कि गुरु के उपदेश पर चलने वाले और उनकी तरह गुरु की शरण लेने वाले उनके सभी सगे संबंधी भी भवसागर से पार हो जाते हैं। गुरु साहिब गौड़ी राग के एक शब्द में फरमाते हैं, निरभौ जोगी निरंजन ध्यावै, अन दिन जागै सच लिव लावै, सो जोगी मेरै मन भावै, काल जाल ब्रह्म अग्नि जारे, जरा मरण गत गर्भ निवारे, आप तरै पितरी निस्तारे। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, धन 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 जन आया, जिस प्रसाद सब जगत तराया, जन आवन का यह सुआओ, जन कै संग चित आवै नाओ, आप मुकत मुकत करै संसार, नानक तिस जन को सदा नमस्कार। गुरु साहिब फरमाते हैं कि प्रभु के भक्त अनंत जीवों को प्रभु के साथ जोड़कर उनका उद्धार कर देते हैं। गुरमुख जपिए अंतर प्यार, गुरमुख पाइए शब्द आचार। प्रेम भरे हृदय से प्रभु का सुमिरन करने की युक्ति भी गुरुमुखों की दया से प्राप्त होती है और सुरत को शब्द के साथ जोड़ने के साधन का ज्ञान भी गुरुमुखों से प्राप्त होता है। गुरु अमरदास जी का कथन है, बिन शब्द आचार न किन ही पाया, गुरमुख ओंकार सच समाया। शब्द के बिना सच्चा आचरण प्राप्त नहीं हो सकता। जो सतगुरु द्वारा समझाई युक्ति के अनुसार शब्द का अभ्यास करता है, वह प्रभु रूपी सत्य में समाकर उसका रूप हो जाता है। गुरु नानक साहब की वाणी है, शब्द मिले से सूचाचारी, साची दरगह माने, अन दिन नाम रतन लिव लागे, जुग जुग साच समाने। सगले करम धर्म सुच संजम, जप तप तीरथ शब्द वसे, नानक सतगुर मिलै मिलाया, दूख पराछत काल नसे।
सच्चा और निर्मल आचरण शब्द का अभ्यास है। इससे ही प्रभु के घर में पहुंचने की बड़ाई प्राप्त होती है। जिनकी लिव नाम के साथ लगी रहती है, वे सदा के लिए प्रभु रूपी सत्य में समा जाते हैं। हर प्रकार के कर्म धर्म, जप तप, तीर्थ व्रत आदि का फल शब्द के अभ्यास में शामिल है। सतगुरु के उपदेशानुसार नाम के साथ लिव जोड़ने से आवागमन के दुखों का नाश हो जाता है, काल का भय समाप्त हो जाता है और प्रभु के साथ मिलाप हो जाता है। शब्द भेद जाणै जाणाई, नानक हਉਮੈ जाल समाई। शब्द का भेद प्रभु की दया से प्राप्त होता है। जो साधक शब्द द्वारा हਉਮੈ का नाश कर लेता है, वह सदा के लिए प्रभु में समा जाता है। गुरु अमरदास जी का कथन है, शब्द मिलै सो मिल रहै, जिसनो आपे लਏ मिलाए, दूजै पाए को ना मिलै, फिर फिर आवै जाए। शब्द के साथ केवल वही मिल सकते हैं जिन पर प्रभु स्वयं कृपा करता है। आप कहते हैं, धुर आपे जिन्हां ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਓਨ ਭਾਈ, ਸ਼ਬਦੇ ਲਇਨ ਮਿਲਾਏ, ਧੂੜ ਤਿੰਨਾ ਕੀ ਅਕੂਲੀਏ ਭਾਈ, ਸਤਸੰਗਤ ਮੇਲ ਮਿਲਾਏ। जो प्रभु की कृपा से शब्द के साथ जुड़ जाते हैं, उनकी हਉਮੈ का नाश हो जाता है और उन्हें प्रभु के साथ मिलने का सौभाग्य प्राप्त हो जाता है। गुरु नानक साहिब की वाणी है, ਹਉਮੈ ਨਿਵਰੈ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਵਿਚਾਰੈ, ਚੰਚਲ ਮਤ ਤਿਆਗੈ ਪੰਚ ਸੰਗਾਰੈ। सतगुरु के उपदेशानुसार शब्द के साथ लिव जोड़ने से मन की चंचलता, पांच विकारों और हਉਮੈ का नाश हो जाता है तथा भवसागर से उद्धार हो जाता है। आप फरमाते हैं, ਹਉਮੈ ਮਮਤਾ ਜਲ ਬਲੋ, ਲੋਭ ਜਲੋ ਅਭਿਮਾਨ, ਨਾਨਕ ਸ਼ਬਦ ਵਿਚਾਰੀਏ, ਪਾਈਏ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ। जीवात्मा मोह ममता और पांच विकारों में बुरी तरह जल रही है। शब्द के अभ्यास द्वारा इनसे छुटकारा मिल जाता है और अनंत गुणों के भंडार प्रभु के साथ मिलाप हो जाता है। ਗੁਰਮੁਖ ਧਰਤੀ ਸਾਚੈ ਸਾਜੀ, ਤਿਸ ਮੈਂ ਓਪਤ ਖਪਤ ਸੋ ਬਾਜੀ। ਗੁਰ ਕੈ ਸ਼ਬਦ ਰਪੈ ਰੰਗ ਲਾਏ, ਸਾਚ ਰਤੋ ਪਤ ਸਿਉ ਘਰ ਜਾਏ। ਸਾਚ ਸ਼ਬਦ ਬਿਨ ਪਤ ਨਹੀਂ ਪਾਵੈ, ਨਾਨਕ ਬਿਨ ਨਾਵੈ ਕਿਉ ਸਾਚ ਸਮਾਵੈ।
अर्थात गुरु साहब कहते हैं कि प्रभु ने गुरुमुखों के लिए धरती बनाई है। प्रभु ने धरती सृजित करके इसमें पैदा होने और नष्ट होने यानी जन्म मरण का खेल बनाया हुआ है। जो जीव शब्द के अभ्यास द्वारा मन को प्रभु प्रेम के रंग में रंग लेता है, वह प्रभु रूपी सत्य में लीन होकर निज घर पहुँच जाता है। सच्चे शब्द के बिना कभी भी निज घर पहुँचने की बड़ाई प्राप्त नहीं हो सकती। नाम के अभ्यास के बिना प्रभु रूपी सत्य में समाने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। गुरमुख धरती साचै साजी, तिस मैं ओपत खपत सो बाजी। गुरु साहिब समझाते हैं कि प्रभु ने यह धरती जिसमें आवागमन के खेल का प्रसार है, गुरुमुखों के लिए सृजित की है। इस धरती को गुरुमुखों के लिए सृजित करने का वास्तविक भाव यह है कि गुरुमुख शब्द के अभ्यास द्वारा प्रभु के साथ मिलाप करने का सौभाग्य प्राप्त कर लेते हैं तथा उनके लिए इस धरती की उत्पत्ति लाभदायक सिद्ध हो जाती है। अन्य सभी जीव अपने कर्मों के अनुसार आवागमन के चक्कर में फंसे रहते हैं। गुरु नानक साहब एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, संत हेत प्रभ त्रिभुवन तारे, आत्म चीन्है सो तत विचारे। हरि ने संतों के लिए तीनों लोकों को टिकाया हुआ है ताकि वे अपना कार्य पूर्ण कर सकें। कैसे संतों के लिए? जो स्वयं आत्मा की पहचान द्वारा परमात्मा की पहचान कर लेते हैं और दूसरे जीवों को भी प्रभु की भक्ति के रंग में रंग कर भवसागर से पार ले जाते हैं। ऐसे संत जीवन के मुख्य उद्देश्य की पूर्ति में सफल हो जाते हैं। उनके लिए यह रचना मुबारक है। इसके विपरीत जो लोग मनुष्य जन्म और रचना से लाभ उठाकर निज घर नहीं लौट सके, उनका ना मनुष्य जन्म सफल हुआ और ना ही रचना में आना। धरती सब जीवों के लिए है, चाहे वे गुरमुख हैं या मनमुख। मनमुखों के लिए यह धरती कर्म भूमि है, जिसमें उनकी परख करनी द्वारा होती है और फल का भुगतान करवाया जाता है। गुरु रामदास जी मनमुखों के विषय में कहते हैं, माया माया के जो अधिकाई, विच माया पचै पचीजै, अज्ञान अंधेर महापंथ बिखड़ा, अहंकार पार लद लीजै। जो लोग माया के मोह में फंस जाते हैं, वे अज्ञानता के अंधेरे और कठिन मार्ग में खो जाते हैं। वे अहंकारवश अपने सिर पर कर्मों की गठरियाँ बाँध लेते हैं।
गुरु अमरदास जी का कथन है, माया दासी भगतां की कार कमावै, चरणी लागै ता महल पावै, सद ही निर्मल सहज समावै। माया प्रभु के भक्तों की दासी है। जो भाग्यशाली जीव ऐसे भक्तों की शरण में आ जाते हैं, वे माया के प्रभाव से निर्मल होकर सहज अवस्था के अधिकारी बन जाते हैं। गुरु साहिब समझा रहे हैं कि रचना वही है, फर्क हमारे दृष्टिकोण से पड़ता है। जो रचना के पुजारी हैं, रचना उनकी हाकिम बनकर उन्हें आवागमन के जाल से बांध कर रखती है। जो रचयिता के पुजारी बन जाते हैं, माया उनकी दासी बनकर रचयिता से मिलाप करने में उनकी सहायता करती है। गुर कै शब्द रपै रंग लाए, साच रतो पत स्यों कर जाए। जो साधक गुरु के उपदेशानुसार मन को गुरु के शब्द के रंग में रंग लेते हैं, वे प्रभु के प्रेम के रंग में रंग जाते हैं और उन्हें प्रभु के घर पहुंचने की बड़ाई प्राप्त हो जाती है। साच शब्द बिन पत नहीं पावै, नानक बिन नावै क्यों साच समावै। गुरु साहिब एक ही भाव को दो तरह से बयान करके यह सत्य दृढ़ करवा रहे हैं कि नाम के बिना कभी किसी को प्रभु में समाने की बड़ाई प्राप्त नहीं हो सकती। गुरमुख अष्ट सिद्धि सब बुद्धि, गुरमुख भवजल तरिए सच सुद्धि, गुरमुख सर अप सर बिद जाणै, गुरमुख परविरत नरविरत पछाणै, गुरमुख तारे पार उतारे, नानक गुरमुख शब्द निस्तारे। अर्थात गुरमुख के उपदेश का पालन करने में ही आठ सिद्धियों तथा विवेक की प्राप्ति है। गुरमुख भवजल से उद्धार करता है और सच्ची निर्मलता प्राप्त हो जाती है। गुरमुख द्वारा सही गलत, अच्छे बुरे, पाप पुण्य की सूझ हो जाती है। गुरमुख द्वारा प्रवृत्ति और निवृत्ति का रहस्य समझ में आ जाता है। गुरमुख भवसागर से पार कर देता है। गुरमुख शब्द द्वारा मुक्ति बख्श देता है। गुरमुख अष्ट सिद्धि सब बुद्धि, गुरमुख भवजल तरिए सच सुद्धि। गुरु साहिब समझा रहे हैं कि सतगुरु के उपदेश पर चलने से सभी सिद्धियां उसके अधीन हो जाती हैं, निर्मल विवेक की प्राप्ति हो जाती है, मन और आत्मा पूरी तरह निर्मल हो जाते हैं और भवसागर से उद्धार हो जाता है।
गुरमुख सर अपसर बिद जाणै, गुरमुख परविरत निरवृत पछाणै। गुरमुख सही और गलत, असत्य और सत्य, कहने योग्य और ना कहने योग्य, करने योग्य और ना करने योग्य का भेद भली भांति समझता है। अभिप्राय यह है कि गुरमुख अंधे, अज्ञानी या मनमुख की तरह नहीं रहता। उसके प्रत्येक कथन और कर्म को उत्तम आत्मिक ज्ञान और श्रेष्ठ विवेक का आधार प्राप्त होता है। प्रवृत्ति का अर्थ है माया में संसार में रहने की युक्ति और निवृत्ति का अर्थ है माया में जगत से मुक्त होकर प्रभु से मिलाप करने की विधि। गुरु रामदास जी ने सूही राग में रचित चार लावों द्वारा जीव के प्रवृत्ति से निवृत्ति तक के सारे सफर का सुंदर उल्लेख किया है। आप कहते हैं, हर पहलड़ी लाव प्रवृत्ति कर्म दृढ़ाया बल राम जियो, बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दृढ़ो, पाप तजाया बल राम जियो। गुरु साहिब प्रवृत्ति या गृहस्थ जीवन को धर्म कह रहे हैं। उस धर्म का आधार प्रभु के बारे में ज्ञान प्राप्त करना और पाप कर्मों से बचना है। जब तक मन में प्रभु का प्रेम जागृत नहीं होता और जीव प्रभु से दूर जाने वाले कर्मों का त्याग नहीं करता, प्रवृत्ति यानी गृहस्थ जीवन पर धर्म या परमार्थ का रंग नहीं चढ़ सकता। वर्तमान अवस्था में जीव माया के मोह और प्रभु के प्रेम, पुण्य और पाप, करने योग्य और ना करने योग्य के भेद से अनभिज्ञ है और वह अंधे अज्ञानी की तरह संसार में रह रहा है। सतगुरु की शरण प्राप्त होने से अचेत जीव सचेत हो जाता है। वह प्रत्येक कर्म यह सोचकर करता है कि यह उसे प्रभु के नजदीक ले जाएगा या उससे दूर ले जाएगा। उसका कर्म रचना से बंधे रहने का कारण बन जाएगा या प्रभु से मिलाप का साधन सिद्ध होगा। सतगुरु की शरण द्वारा जीव को संसार के प्रति अपनी जिम्मेदारियां अच्छी तरह से निभाने की युक्ति का भी ज्ञान हो जाता है और संसार से मुक्त होकर प्रभु से मिलाप करने के साधन और मार्ग के बारे में भी ज्ञान हो जाता है। गुरु अर्जुन देव जी का कथन है, बंधन तोर भਏ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਨ ਦਿਨ ਪੂਜੈ ਗੁਰ ਕੇ ਪੈਰ, ਇਹ ਲੋਕ ਸੁਖੀਏ ਪਰਲੋਕ ਸੁਹੇਲੇ, ਨਾਨਕ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਆਪੈ ਮੇਲੇ।
जो शिष्य गुरु के उपदेश पर चलते हैं, वे लोक और परलोक दोनों में सुखी रहते हैं। प्रभु की कृपा से वे प्रभु में ही समा जाते हैं। गुरमुख तारे पार उतारे, नानक गुरमुख शब्द निस्तारे। गुरमुख अनेक लोगों को प्रभु के शब्द यानी नाम के साथ जोड़कर उनका भवसागर से उद्धार कर देता है। गुरु साहिब का कथन है, गुरमुख केती शब्द उधारी संतो। गुरु साहिब Sidh Gost की चालीसवीं पौड़ी में कहते हैं, गुरमुख कोट तैतीस उधारे। आप एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, गुर मह आप रखिया करतारे, गुरमुख कोट असंख उधारे। गुरमुख में प्रभु की शब्द रूपी शक्ति कार्यशील होती है, जिसके द्वारा वह अनगिनत जीवों का उद्धार कर देता है।